कि आप सोचिए कि अरदानी जी की रक्षा करने के लिए कि एक दम कि मेरी लोकसवा की जो सदस्यत आती उसको कैंसल कर दिया कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि करिये जितना करना है मैं सच्चाई बोलता हूं का और देश के सामने के एक सच्चाई अधानी जी है ओ पो हो ते लिए एरपोर्स मैं इंफ्रेस्ट्रॉक्ट्टर देख लिए भान खेल किसल कि गें अर्ज जगे आपको अधानी जी दिखाए देंगे अधानी जी किसानों के जेब में से हर रोज जेब में से आपका पैसा लिया जाता है infrastructure में diesel में petrol में fertilizer में आपके जेब में से पैसा निकलता है और सीधा इन दो उधियोग पतियों के जेब में जाता है मैंने मीडिया की बात की मैंने मजाग में कहा की मीडिया वाले हमारी मीटिक दो दिखाएंगे नहीं मोदी जी का 24 गंटा दिखेगा शिवराज जी का 24 गंटा दिखेगा क्यों क्योंकि इनका remote control अदानी जी के हाथ में है देखेंगे मुस्कुर आ रहे हैं प्रेस वाले मुस्कुर आ रहे हैं इनके बिचारी की गलती नहीं है यह रिपोर्टर है इनकी गलती नहीं है यह सचाई जानते हैं रिमोट कंट्रोल पीछे से कंट्रोल दपता है कि एक और सचाई है और वो सचाई कि साइब अदानी जी से भी बड़ी सचाई है कुछ दिन पहले कि बीजेपी ने महिला रक्षन की बात की कि महिला रक्षन में हमने एक सवाल उठाया कॉंग्रेस पार्टी ने उठाया बीजेपी ने कोई जवाब नहीं दिया हमने दो चीज़े कहीं हमने पहले कहा देखिये यह महिला अरक्षन जो आप कर रहे हो यह अच्छा है इसको करना चाहिए कि मगर इसमें आपने दो छोटी सी लाइने लिखर की हैं सबसे पहले इन लाइनों को आप मिटाईए लाइन क्या थी एक लाइन थी कि महिला अरक्षन से पहले सर्वे करने की ज़रूरत है और दूसरी लाइन महिला अरक्षन करने से पहले हमें जो दी नोटिफिकेशन होता है उसको करना है इससे क्या होगा इससे महिला अरक्षन दस साल बाद होगा आज नहीं होगा तो हमने कहां पहले ये दो लाइनों कहां बदल लिए और उसके बाद हमने और भी गहरी चीज़ कही और सवाल पूछा कि महिला अरक्षन में OBC अरक्षन क्यूं नहीं है OBC अरक्षन महिला अरक्षन में आपने क्यूं नहीं दिया नरेनर मोदीजी आप कहते हैं कि आप OBC के लिए काम करते हैं आप OBC के नेका हैं तो आपने महिला अरक्षन के अंदर के बीच में OBC आरक्षन क्यों नहीं किया अब बाशन से पहले मैंने आकड़े देखे और मैं हिरान हो गया बाई और बैन और नरेंद्र मोधी कहते हैं कि BJP में OBC के MLA और MP है सबसे पहले कॉंग्रेस के तीन तीन चीफ मिनिस्टर OBC हैं यह याद रखिए आप हमारी चार सरकार हैं तीन हमारे OBC चीफ मिनिस्टर हैं दूसरी बार आप पार्लमेंट में विधान सभा में चले जाएए और BJP के किसी भी MLA से पूछनी जिए MP से पूछ लीजिए आप से कुछ पूछा जाता है क्या जब कानून बनाए जाते हैं आप से कुछ पूछा जाता है आपको कहेंगे भई हमार से कुछ कोई नहीं पूछता छाए आज है कानून RSS आरे लोग बनाते हैं कानून अपसर बनाते हैं कानून BJP एगी जैपी के MLA और MP नहीं बनाते हैं कि सच्छाई बायों और बैनों एक और है कि कबिनट प्यएयों की सर्कार को चलाते हैं कि इस्टेटेश्य अपक्यतिक कि जाते हैं यह निंद्ने लेते हैं, पैसा जाएगा कितना पैसा आँ का जा सक हाय मैं आप हैं आप दशना चाहता हूं कि बीजेएकव दस साथ सरकार है दैक कि नबबेव अप्रसर अ cottage सेक्रित हिंदूस्तान को चलाते हैं कि मैं हिंदुस्तान के सब बढ़े सिसे पूछना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी कहते हैं आपकी भागीदारी है एंदुस्तान की सरकार में मध्यव्द्रदेश की सरकार में है आप मुझे बतादो इन नफंब्र अपसरों में से ओबीसी कितने हैं ओबीसी के अबादी कितनी है प्रेले यह बताओ कितनी अबादी है ओबीसी की हिंदुस्तान में देखो कोई जवाब नहीं दे सकता क्यों क्योंकि कास सेंसस नहीं हुआ है बाईयों और वेनों लगबग ओबीसी बाईयों की वेनों की 50 प्रतिशद अबादी है इंदुस्तान में बात समझेए अबादी 50% है और 90 में से तीन अबसर ओबीसी के हैं